एलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स एक बहुत ही बड़ी अपडेट है, हिमाचल पर्देश स्टाफ सेलेक्शन कमिशन हमीरपुर के द्वारा एक प्रैस नोट जारी किया गया है और इसमें बताया गया है कि हिमाचल प्रदेश स्टाफ सेलेक्शन कमिशन ने पोस्ट कोड 795 TGT Arts का रिजल्ट अनॉंस कर दिया है तो इसमें नोटिफिकेशन में बताया गया है कि हिमाचल प्रदेश स्टाफ सेलेक्शन कमिशन हमीदपुर Today declared the result of return objective type screening test for the recruitment of 307 post और इसमें general category 2112 post थी, general EWS कि 39 consistent jernal ward of freedom fighter qi 4 basically थी, obviously UR की 50 बिकेंश थी, obviously BPL की 11 बिकेंश थी, obviously Guard of Freedom Fighter की 1 बिकेंश थी, SCUR काटेगरी की 62 बिकेंश थी, SCBPL की 11, SCBard of Freedom Fighter की 2, STUR की 11, STBPL की 4, और कुल मला करके 307 बिकेंश थी, और इसमें पताया गया है इन रेस्पॉंस अश्ब आप्स्वार्टिक्स थाउन्स Bisil आट का 5 20ס में मैं। 12 1 का इinator आट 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 गे고। इपने डिटिवी सिच डिनी टेस अब्सेंग एंट सल्ट स्री केसा आट पर इंपर 2020 टें Baptist 2021 12 1 दॉट एंख खित की का शिति गेंटी पर शाट आट。 Out of 20,202 candidate appeared The following 995 candidate has been provisionally shortlisted Far further selection process तो उसमें 995 candidate को select किया गया है Shortlisted किया गया है और जिनको shortlisted किया गया है इनके roll number नीचे दिये गया है तो आप इसमें अपना roll number find out का सकते हैं 307 बिगेंस इस थी total और जिनको shortlisted किया गया है हमके roll number नीचे दिये गया है और आगे बताया गया है कि जो 15 marks का जो evaluation होगा shortlisted candidate का उसको बताया गया है कि ये 10 August से लेकर के 23 August 2021 को होगा और 9.30 a.m. इसमें टाइम बताया गया है तो 10 August से लेकर के 23 August तक इसका जिसका evaluation होगा 15 marks का हमिरपूर बताया गया है है कि इसमें जो 15 marks का evaluation होगा वो 10 August से लेकर 23 August के बीच होगा और आप इसको देख सकते हैं तो friends ये है एक important update notification जिससे कोई की HPSC के दौरा जारी किया गया तो friends बीड़ देखने के लिए आपका बहुत बहुत अन्याबाद थैंक्स